पूर्वराष्ट्रपती प्रणाम मुखर जी को आरेसेस के दिये नियोते पर छुड़ी बहस अभी शांत भी नहीं हुई थी कि बेच्पी ने भी रजजब बैंक के पूर गवनर रगुराम राजन को अपने कारकर में बुलाने का नियोता दिया है जिस पर राजनिती गर्मा सकती है विश्व हिंदू परिशद ने शिकागो में आयोजित होने वाले कारकर में आने का नियोता दिया है हाला कि रगुराम राजन ने कारकर में जाने को लेकर अभी तक पूरी तरह से रजामन दी नहीं दी है कॉंग्रेस के वरिश्ट नेता और पूर्व राश्पती प्रडम मुघरजी के आरेसेस के कारिकर में जाने को लेकर कॉंग्रेस और वीजबी दोनों आपस में टकरा रहे है इस बीच विश्व हिंदू परिशत ने रिजर्व बैंक ओफ इंडिया के पूर्व गवर्नर रगुराम राजन को कारिकर में आने का न्योता दिया है वीपने रगुराम राजन को शिकागो में आयोजित होने वाले विश्व हिंदू कॉंग्रस में शामिल होने का निमंतरन भेजा है यह कारेकरम स्वामी विवेकानन की शिकागो यात्रा के 125 साल पूरे होने पर इस साल सितंबर में अमेरिकी शहर शिकागो में ही आयोजित होगा इस कारेकरम में आने के लिए आरेसेस प्रमुक मोहन भागवद, तिबबती धर्म गुरु दलाई लामा, यूपी के सीएम आधित्यनात योगी, हॉलिवोड स्टार रिचर्ड केरे और अमेरिकी कॉंग्रिस की सदस्या तुलसी गबाड को भी आमंत्रत क्या कया है हाला कि रगुनाम राजन ने कारेकरम में जाने को लेकर पूरी तरह से रजामंदी नहीं दी है, लेकिन अगर वो इस तमाहरों में शामिल होते हैं तो वाकि दिल्चस्प होगा क्योंकि जब वो रिजर्व बैंक के गवर्नर थे तो विहेप और RSS दोनों ही उनकी नीतियों की चम कर आलूचना करते थे ऐसे में राजन को कारेकरम में बुलाने का न्योता देना भारत की राजनीति को कर्मा सकता है डिविलाइफ के रिपोर्ट